Yes, NDA NA 1 2019 21 April का पेपर आ गया है। इस पेपर को देखने के बाद जैसा मैंने आपसे बोला था क्विक रिवीजन क्लास और जो आपके साथ 3 पेपर के सॉल्यूशन किए थे, अगर आपने वो बहुत अच्छे से देखे होंगे तो मैं बिल्कुल श्योर हूँ कि जो बात मैंने आपसे बोली थी कि आप 60 प्लस कर लेंगे, आप 60 नहीं, इस पेपर में 80 90 प्लस कर सकते थे वही टेक्निक से, या आपने फाउंडेशन कोर्स से बहुत अच्छा पढ़ा होगा। अब उसी टेक्निक से इस पेपर को सॉल्व करेंगे। मैं आपके साथ पहले सारे पेपर्स के आंसर डिस्कस करूंगा, वन बाय वन क्वेश्चन लिखता चलूंगा। हो सकता है आपके पास ए सेट हो, बी सेट हो, सी सेट हो या डी सेट हो, आप क्वेश्चन से उसको लिंक करके अपने आंसर चेक करेंगे। जब पेपर एक बार पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन करूंगा तो एक ओवरऑल एनालिसिस दूंगा और एक फाइनल आंसर्स भी आपको set A, set B, set C और सेट डी के दूंगा। पूरी कोशिश करूंगा कि कहीं आंसर्स में मिस्टेक ना हो, आप भी ध्यान से देखिएगा। और पेपर्स को जब तक आप अच्छे से नहीं देखेंगे, जैसे मैंने बोला था सबसे पहले आप अपने फेवरेट टॉपिक पे जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो कई क्वेश्चन ऐसे हैं जो बिल्कुल देखते ही मेंटली सॉल्व हो सकते हैं, स्पेशली फॉर ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस जैसे हैं या मॉडुलस फंक्शन के। इनफैक्ट ये क्वेश्चन तो लास्ट क्लास में मैंने डिस्कस भी किए थे। जैसे मैं आपको एक क्वेश्चन बताता हूँ कि आपसे पूछा है कि what's are the roots of the equation. इस क्वेश्चन को मैंने अभी ही किया था, x mod of x square minus x minus 6 equal to x plus 2 then number of roots. क्या बताया था मैंने, जब भी मॉड फंक्शन को सॉल्व करते हैं मॉड एक्स का एक्सपांशन प्लस माइनस होता है। मतलब मॉड जब भी हटाएंगे, मान लो mod x equal to a लिखा है तो x equal to plus minus of a, तो आप यहां पर लिखेंगे x square minus x minus 6 equal to x plus 2। एक बार लिखेंगे x square minus x minus 6 equal to minus x minus 2। हमेशा ट्राई करिए स्टेप्स कम से कम लिखें। ये -8 हो गया यानी -4 एंड प्लस 2, तो इससे रूट आ गए 4 एंड -2। इसको सॉल्व किया x square equal to 4, x equal to plus minus 2। Finally आपको मिला 2 -2 एंड 4। तो इसका करेक्ट आंसर होगा जो मेरे पास सेट है उसके हिसाब से -2 2 एंड 4 यानी डी दिल्ली। तो इस क्वेश्चन का मैं आपको बताता हुआ चलूंगा, आप लोग इस तरह से मैच करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है -2 2 एंड 4, राइट। अब जैसे एक और चीज याद रखिएगा कि पेपर्स को देख के आपको समझना है कि क्या क्या हो सकता है, और सबसे पहला ऑर्डर यही रखना चाहिए हमेशा कि पहले सिंपल से सिंपल क्वेश्चन करो और फिर उसके बाद हम वो क्वेश्चंस लेंगे जो कि 1 या 2 स्टेप्स में होंगे। अब देखिए, अगर इसके बाद वाला क्वेश्चन मैं देखूं तो इसके बाद ये क्वेश्चन मुझे बिल्कुल ऐसा दिखता है जो देखते ही सी इसके बाद वाला क्वेश्चन अगर हम देखें तो देखिए क्या है, C 20, n plus 2 इस फॉर्म में दिया है इक्वल टू सी। अब ये पहले मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, पेपर हम पूरा सॉल्व करेंगे ऑल 120 क्वेश्चंस, बट आपके अगर ऑर्डर अटेम्प्ट अच्छे हैं, जो टेक्निक से मैंने आपको क्लास में पढ़ाया है, जिस जिस ढंग से आपका फाउंडेशन कवर किया, अगर आपने वो कंसेप्ट फॉलो किए हैं, आपके स्कोर्स बहुत अच्छे होंगे। अब देखिए इसका मतलब लॉजिकली है 20 c n plus 2, 20 c n plus 2 equal to आपको दिया है 20 c n minus 2, then the value of n। अब देखिए एक में एक सीधा सा लॉजिक है, n c x equal to n c y हो तो n equal to x plus y होता है। इसका मतलब 20 equal to n plus 2 plus n minus 2, then n equal to 10, यानी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा 10। इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं कि आप इनको देखते हुए चलो, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि कब क्या करना है, और उसी ऑर्डर में आप अपनी पढ़ाई भी करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जैसे अब आपसे पूछा है ट्रिग्नोमेट्री का, पहले बिल्कुल पहली स्टेप में वो क्वेश्चन करिए जो देखते ही बनते हैं। अब जैसे देखिए ट्रिग्नोमेट्री का एक क्वेश्चन पूछा है और कई बार किया हुआ क्वेश्चन है आपका tan 54 degree. अब आपको पता है आप इसको लिखेंगे 45, और लिखना भी नहीं है, समझाने के लिए लिख रहा हूं मैं आपको, 45 प्लस 9, और जब आप इसे ओपन करेंगे तो आप ऐसा ही लिखेंगे 1 प्लस tan 9 upon 1 minus tan 9, यानी लॉजिकली ये इस क्वेश्चन को मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये क्वेश्चन मेंटली होगा, ये मेंटली, अभी मैं मेंटली क्वेश्चन कर रहा हूं, केवल समझाना इसलिए लिख रहा हूं, तो इसका करेक्ट आंसर सी होगा, राइट, इसका करेक्ट आंसर सी होगा। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए क्या है, if sine alpha plus cos alpha equal to p, then what is the value of cos square 2 alpha। पहले मैं केवल आपके साथ वो क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं जो कि मेंटली होंगे। इनमें से किसी भी क्वेश्चन में याद रखिएगा पेन यूज मत करिएगा। p square plus 1। अब देखिए इसमें सिंपल लॉजिक है, अगर इसकी स्क्वायरिंग करके ऐड स्क्वायरिंग करेंगे तो ये मिलेगा, पहले स्टेप पहले समझाया था, 1 plus sine 2 alpha equal to p, यानी sine 2 alpha equal to p minus 1। आपसे सिंपली पूछा क्या है, cos square 2 alpha, this is 1 minus sine square 2 alpha, यानी 1 माइनस p minus 1 का होल स्क्वायर। खत्म, क्वेश्चन खत्म। 1 minus p square minus 2p plus 1, देखिए 1 से 1 कैंसिल, बचा minus p square plus 2p, चाहो तो p common ले लो, चाहो तो p common ले लो, तो 2 माइनस p ये आपको मिल गया, right. Cos square alpha equal to cos square 2 alpha पूछा है आपसे, तो क्या हो जाएगा, देखिए cos square 2 alpha equal to 1 minus, अब यहाँ पर आपने क्या करा, स्क्वायरिंग करी तो ये स्क्वायर होगा, ध्यान रखिएगा, पी स्क्वायर यहाँ पर भी पी स्क्वायर, तो ये पी स्क्वायर माइनस 1 है तो ये p4 minus 2p square, तो इसका मतलब यहाँ पर p4 plus 2p square मिलेगा, पी स्क्वायर कॉमन लिया तो पी स्क्वायर कॉमन लेने पे क्या मिलेगा, 2 minus p square. This is the right answer, right. क्या करा आपने, आप देख लीजिए एक बार, sine alpha plus cos alpha का whole square equal to p square. जब ओपन किया तो sine square alpha plus cos square alpha plus 2 sine alpha cos alpha this equal to p square, ये 1 हो गया, तो 1 plus sine 2 alpha equal to p square या sine 2 alpha equal to p square minus 1। And remember आपको बताना था, देखिए स्टेप्स कम से कम लिखना, अब ये ज़्यादा स्टेप लिखते तो ये लॉस होता है। कॉस 2 अल्फा बताना तो 1 माइनस साइन स्क्वायर, पर कहीं मिस्टेक हो रही है तो स्टेप लिखने में कोई बुराई नहीं है। तो 1 minus p square minus 1 का होल स्क्वायर मतलब 1 minus p4 minus 2p square plus of 1, यानी 2p square minus p4, p square common लिया तो 2 minus p square is a right answer. तो इसका करेक्ट आंसर ये होगा। मैं आपको इस तरह से बताता हुआ चलूंगा, आपको पता रहेगा कि किस क्वेश्चन का क्या आंसर है, आप मैच कर लेंगे, right. Note down this question. Yes, next question देखते हैं। देखिए what is the value of sine inverse 4/5 plus sec inverse. मैंने आपके साथ तो लास्ट में 4 पेपर डिस्कस किए थे, उन 4 पेपर में इस तरह के बहुत क्वेश्चन थे। अब देखिए single step answer will be 0। Why 0? Because आपके पास एक सीधा सा लॉजिक है, sine inverse x plus cos inverse x होता है π/2। And मैं आपको कंसेप्ट बताता हुआ चलूंगा सेक इनवर्स एक्स, क्योंकि जिस ढंग से पढ़ाया है वो चीजों को रिकॉल करवा रहा हूं मैं आपको कि आप देखिए अगर आपने करा होगा तो आपके पेपर्स कैसे बनेंगे। This is cos inverse 1 by x। तो आप लॉजिकली देखिए ये साइन इनवर्स 4/5 है, ये कॉस इनवर्स 4/5 है, ये माइनस π/2 है। आपको ऑप्शन भी नहीं देखना है, ये π/2 minus π/2, then answer will be 0, right. इसके बाद एक और क्वेश्चन देखते हैं, देखिए क्या है, sine inverse 2p upon 1 plus p square minus cos inverse 1 minus q square. ये क्वेश्चन भी अभी रिसेंटली करवाया हुआ है, tan inverse 2x upon 1 minus x square. सीधा सीधा फॉर्मूला है, ये 2 tan inverse का, ये 2 tan inverse का, वो 2 tan inverse का, तो इसका आंसर होगा डायरेक्टली हम बोल सकते हैं p minus q upon 1 plus p q, single step. अब मैं आपको समझाता हूं step wise, p minus q upon 1 plus p q, ये आंसर हो गया। बाकी करेंगे ये, this is 2 tan inverse p, 2 tan inverse q, equal to 2 tan inverse x, 2 पूरा कैंसिल। अब देखिए स्टेप लिखने में ये नुकसान होता है, मैंने आपको इसलिए सारे कंसेप्ट मेंटली सॉल्व करने सिखाए थे, और हम पहले कम से कम 40-50 क्वेश्चन वो करेंगे जो बहुत ही सिंपल हैं, फिर उस पर आएंगे। मैं आपको फिर ओवरऑल कट ऑफ वगैरह सब भी बताने वाला हूँ कि कितना जाएगा। बाकी पेपर देख के जो लग रहा है मुझे वो लगभग 120 130 अगर आपका, तो आप बहुत ही सेफ साइड हो। अब देखिए यहाँ पर लगेगा tan inverse x minus tan inverse y, this equal to tan inverse x minus y upon 1 plus x y। तो ये होगा tan inverse p minus q upon 1 plus p q equal to tan inverse x। 10 से tan inverse cancel. तो देखिए आंसर मैंने आपको पहले यही चीज़ को मैंने मेंटली सॉल्व करवाया और यही हमने क्लास में भी किया है। नोट कर लीजिए क्वेश्चन। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन हमने अभी किया था बिल्कुल, tan theta equal to 1/2, tan phi equal to 1/3, then what is the, ये रिपीट क्वेश्चन है, थीटा प्लस फाई आपको पता है इसका आंसर π/4 होता है। कैसे? क्योंकि आप जब इसमें लेते हैं tan तो थीटा प्लस फाई ये लिया, this is tan theta, ये सॉल्व होकर 1 बन जाता है। मेंटली करना है, स्टेप्स नहीं लिखनी है। Tan theta tan phi and this is 1/2 plus 1/3 upon 1 minus 1/2 1/3। देखिए 5/6 अपॉन 5/6, this is 1। अब ये 10 है, इनवर्स लेंगे तो ये tan inverse 1। इस तरह के क्वेश्चन का आंसर मैंने हमेशा आपसे बोला है π/4 होता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हुआ π/4, right. Note down this question. Yes, next question देखते हैं। देखिए क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है cos A equal to 3/4, then what is the value of sin A by 2 into sin 3A by 2। Single फॉर्मूले पे बेस्ड है, कौन सा? 2 sin A sin B, this equal to cos A minus B minus cos A plus B। चाहे तो ये लगा सकते हैं। कैसे? 2 का मल्टीप्लाई 2 का डिवाइड किया तो cos A minus B, A minus 3A, 2A by 2 यानी cos A minus cos A plus B यानी cos 2A, right. अब आपको पास देखिए क्या है, आपके पास है 1/2 cos A, cos A है तो cos 2A भी है। कैसे? cos 2A होता है 2 cos square A minus 1, then 2 into 9/16 minus 1, 18 minus 16 2/16 यानी 1/8। रख दीजिए वैल्यू 1/2 इसको 6/8 लिख लो चाहो तो डायरेक्ट, 6/8 minus 1/8, then this is 1/2, 5/8 यानी 5/16 is a right answer. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हुआ 5/16। नेक्स्ट उसके बाद क्वेश्चन देखिए क्या है। आप ऐसे क्वेश्चन देखते चलिए, समझते हुए चलिए, और बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। फिर समझ लीजिए क्या किया इसमें, 2 sin A sin B का फॉर्मूला यूज किया तो cos A minus B minus cos A plus B, then 2 cos 2A होता है 2 cos square A minus 1। Try करें कि स्टेप कम से कम हो, 18/16 माइनस 16 तो बचा 2/16 यानी 1/8, वैल्यू रख दी, सॉल्व हो गया। अब देखिए इसके बाद का क्वेश्चन जो है, और मैंने आपसे बोला भी था ट्रिग्नोमेट्री, परमुटेशन कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी और अलजेब्रा, ये आपके फेवरेट टॉपिक होना चाहिए। इसके बाद डिफरेंशिएशन वगैरह। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Tan 75 degree plus cot 75 degree. वैसे मैंने आपके लिए इसका एक डायरेक्ट फॉर्मूला बनवाया था, याद होगा, tan theta plus cot theta equal to 2 upon sine 2 theta. ये सब जो डायरेक्ट कंसेप्ट देखिए मैंने आपको इसलिए बहुत ही अलग तरीके से पढ़ाया हुआ है, इसलिए आपको कभी कोई दिक्कत आ ही नहीं सकती। Sine square theta plus cos square theta upon sine theta cos theta, ये हो गया 1, 1 अपॉन 1 अपॉन 2 का मल्टीप्लाई 2 का डिवाइड कर दें तो साइन 2 थीटा। अब एक तरह से ये ऐसा है 2 अपॉन साइन 150 और साइन 150 की वैल्यू 1/2, तो correct answer is 4। Next question देखिए, ये क्वेश्चन हमने अभी करा था, क्या क्वेश्चन है समझिएगा, आपको अपने आप ही समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन है cos 46 degree, cos 47 degree, cos 48 degree, line से है अप टू cos 135 degree. आपने इस तरह का क्वेश्चन हमने क्लास में भी किया है, cos 1, cos 2 up to cos 100, बीच में cos 90 आता है जो सबको जीरो बना लेता है, यहां पे भी आएगा, तो correct answer will be 0, 0 is a right answer, right. Note down this question.